क्यों कतरा रहे हैं चाइना का नाम लेने को? अब तालिबान के साथ चाइना भी घुस पड़ा हुआ है और चाइना और पाकिस्तान मिलकर हमारे देश में अंदरूनी माहौल बिगाड़ने का काम तो करेंगे, ये सबको पता है। चलिए, मैं उम्मीद करती हूँ प्रधानमंत्री मोदी जी सबके लिए तैयार हैं, पर उस दिन उनसे बात कर कर, शेरू जी से बात कर कर, देश के शेरू जो नाम रखा जा रहा है, बार बार उनके बारे में रिपोर्ट किया जा रहा है, उनसे बात कर कर आपने कहीं ना कहीं भारत का मस्तक झुकाया है ये दिखाने को कि हमें इनके समर्थन की जरूरत पड़ेगी अगर हमें भारतीयों को वापस हमारे देश में लाने की जरूरत है। हमें उनकी क्यों जरूरत पड़ेगी? हम इस आतंकी संगठन को आतंकी संगठन क्यों नहीं बोलने को तैयार हैं यूएनएससी में? आपकी अध्यक्षता में आप यूएनएससी में से आतंकी संगठन का नाम हटा देते हैं, आप कह देते हैं अफगान फोर्सेस। तो मैं मानती हूं कि ये हमारे लिए और हमारे देश के लिए किसी तरीके से इनके साथ कॉम्प्रोमाइज करना या इनको किसी तरीके का लेजिटिमेट एक्नॉलेजमेंट करना हमारे देश के लिए आने वाले समय में हानिकारक हो सकता है।
ठीक है,
बस मेरा इतना ही कहना है और मैं ये एक पॉजिटिव इंटरवेंशन के माध्यम से दे रही हूं, ना कि कोई कटाक्ष कर रही हूं।
ठीक है संबित जी, अब दोनों का जवाब। ठीक है संबित जी जवाब दीजिए। संबित जी वो कह रही हैं कि यूएनएससी की अध्यक्षता में ये सवाल कॉमन था दोनों का, आखिर कैसे?
मैंने सुना, मैंने सुना, सब कुछ सुना, मैं जवाब देता हूं।
जी ठीक,
मैंने लिख भी लिया है ताकि मैं कोई भी प्रश्न छोड़ ना दूं निरुत्तर, इसलिए मैं सबका जवाब दे रहा हूं। नंबर एक जो प्रश्न था कि आपका प्रश्न था कि क्या यहाँ पे प्रियंका जी और सुप्रिया जी, कांग्रेस इत्यादि ये संतुष्ट हैं कि नहीं? ये तो हमेशा से असंतुष्ट हैं, इनका क्या करेंगे? एयर स्ट्राइक हुआ तो ये संतुष्ट थे, नहीं थे। सर्जिकल स्ट्राइक हुआ तो ये संतुष्ट थे, ये संतुष्ट नहीं थे। ये किस चीज़ से संतुष्ट थे? इनको संतोष किया जा सकता है क्या? नहीं हो सकती, इनकी संतुष्टि नहीं हो सकती। इसलिए इस संतुष्टि की चिंता मत करिए, कांग्रेस पार्टी संतुष्ट है कि नहीं, नंबर एक। नंबर दो, प्रश्न था राष्ट्रीय सुरक्षा, एक शब्द इस्तेमाल किया गया, राष्ट्रीय सुरक्षा का विषय है, बहुत गंभीर मामला है। अंजना जी बिल्कुल सही बात है, राष्ट्रीय सुरक्षा का विषय है। अंजना जी याद करिए, एक जब समय था 2014 तक किसी भी स्टेशन पे जाइए, किसी भी हवाई अड्डे पे चले जाइए, सब्जी खरीदने चले जाइए, तो हर माइक पे एक ही अनाउंसमेंट होता था, बैठने से पहले सीट के नीचे देख ले, बम हो सकता है, ये टिफिन नहीं, यहाँ बम हो सकता है, यहाँ पर अगर आप कोई भी पैकेज देखें तो वो बम हो सकता है। हर दूसरे दिन बम फूटता था, नौ नौ दस दस बम ये दिल्ली में फटते थे। बम फट रहा है क्या? ये मोदी जी जब से प्रधानमंत्री बने एक बम फट रहा है? कहीं फट नहीं रहा है। राष्ट्रीय सुरक्षा को लेकर कांग्रेस पार्टी और बाकी लोगों से बहुत अधिक चिंता मोदी जी कर रहे हैं, इसकी चिंता इनको करने की आवश्यकता तो है, मगर उस पर कटाक्ष करने की आवश्यकता नहीं है। तीसरी बात, यहां कहा गया कि राहुल गांधी ने बहुत पहले यह सब प्रेडिक्ट कर दिया था कि इस प्रकार से होने वाला है, Afghanistan ऐसा हो जाएगा, ये तालिबान आ जाएगा। ये राहुल गांधी तो कोरोना भी प्रेडिक्ट कर रहे थे, राहुल गांधी सब कुछ प्रेडिक्ट कर रहे हैं आजकल। आजकल वो जो ज्योतिषी वाला स्लॉट खाली है Aaj Tak पे, उसमें बैठा हो राहुल गांधी को, ये अगर सब कुछ पहले से प्रेडिक्ट कर देते हैं तो ये क्या मजाक है, सब कुछ प्रेडिक्ट कर देते हैं राहुल गांधी पहले से। लास्ट में इन्होंने मुझसे सवाल पूछा कि कितने लोग आएंगे भारत के, किस दिन आएंगे, कहां से आएंगे, ये सारा कुछ मैं यहाँ पे टीवी पे बताऊं। कैसे बताऊं टीवी पे? कितने लोग हैं, कहां कहां हैं, किस दिन वो एयरपोर्ट पे लाए जाएंगे, उनको कैसे लाया जाएगा, ये नेशनल टीवी पे बताने वाला विषय होता है, ताकि उसी दिन बम डाल के हमारे लोगों को उड़ाया जाए।
संबित जी
अरे आपको क्या लगता है ये इस सरकार की, मोदी जी की सरकार की 2014 से एक ट्रैक रिकॉर्ड है। 43 नर्सेज आईएसआईएस के चंगुल में फंसी हुई थी, उनको भी निकाल के लाया।
ठीक है, ठीक है, वो मत बताइए, लेकिन ठीक।
आईएसआईएस के चंगुल में हमारे फादर भी फंसे हुए थे, तीन फादर, उनको भी निकाल के।